पॉटोनो यहाँ का इनके शेक्र के विजिनने इसकर नहों के शर्वजन करें नहीं है माननीय सदेशिगन और परियोजना सलहागाव समीथी के दे माननीय सदेशिगन अची विशिट अची की महदय एवं विशिट अची की महदय के द्वारा इंस्पेक्शन किया जा रहा है अची है जिसमें खुल की तबी जाच सरस्थ लोगों की की गरी अस्पताल राची और खाथी कंद्री अस्पताल इनके दख्रा तो चिकिस्टागन इस अस्पाल कर रुप लगाए इंस विशिट अच्छन के देशिगन अच्छन किया जा रहा है जाच्छन के अधनानी मुणा कर राध्यी क्वाए पिलाध मुणा कर रहा है कर दो विले कदम हमारा जोड़ा दीना विशाल गंते हमारे हाथ हुलाक हमारे हम है आग हम है बिचली हम है शक्ती की खाथ हम है को लिनिया को लिनिया हम अगे रिजे खोद जाते हम उजाने खुशियों के चक्ताने धोड़ जुटाने हम तिन दाखों पे हम है बिनिया को लिनिया अदब मिले चले ताल मिला कर साथ पसर कर वाने हम आए काला ही आ हम से भुच्वर देश किराए हम ने आग हम है विजली हम एक दावी था हम रे गोल इंडिया तो बोल इंडिया हमी हम रे गोलिया गोलिया हमी तो बढ़ाई आए ना है चलिए तो किक माते हुए और खेल की शुरुआ है और इस पतार बहुत जन्दी सेंटर इसकूर खुले यहाँ पर बच्चों की पढ़ाई वादित नहीं हो इसके लिए हमने आग्रा किया है एक और मेरा आग्रा है मानी गुपाल सिंगी से कि जो बच्चे यहां पर बढ़ने में बढ़ते अच्छा मांस लाते हैं आप शे भईया शे बैन बारा है स्टुटेंट्स को जो बढ़िया हैं पढ़ने में आप उनको इसकूलर सीप देखा है हिंदोस्तान के बढ़िया से बढ़िया स्कूल में उनका एड़िशन कराओ ताकि खिलारी की ये बच्चे हिंदोस्तान में अपना नाम कर सके भायों तो बेहनों हम प्यास कर रहें कि बहुत जल्ली जो योजना है धरातल पुत्रे हमने आगरा भी किया है कि जो धूल उड़ती थी उसको नियमेत रूप से सुबे दुपे साम हर दो गंटे तीन गंटे में हाँ पाली का छिर्काव हो इसकी परवाने जवस्ता हो इस संबन पे भी हम बात कर रहे है अम ये विश्वास दिलना चाहते हैं भायों बेहनों कि आप ने जो आपे छाएं ख पूर समचन दिया मैं आपका अभारी हूं मैं आपका अभारी हूं और CCL के तरफ से मैं इस मंच के माद़ ये भोशना करता हूं हम लोग ने ये भी बात किये कि जल्द ही जारकंड लो हमारा उदूर बनाता है विंग उसकी टीम भी यहां विजिट करेगी हमारे CCL के अरिक जारी हों और मैं समस्ता हूं कि खेलारी का पर्मानेंट सोलूशन यही होगा जैसा कि हम लोग वहां में भी बात पह रहेते कि जिस रोड से ट्रक जाए उस रोड पर लाइट वाहन न जाए या दूसरा तरह से कहिए कि लाइट वाहन के लिए अलग रोड हो ट्रक के लिए एक यह हो सकता है दूसरा कि आज हम लोगा रहे थे रास्ते पे तो देख रहे थे पूरा लंबा ट्रक जो है नहीं जहां तहां खरे की हुए हम यह भी देख रहे थी कि CCL की बहुत जमीन परी हुई है रोड के किनारे तो मैं इनके प्रबंदन से GM राउ से मैं आधरा करता हू कि रोड के बगल में आप जगर जगर बड़ा बड़ा पार्किंग स्पेस मनाईए ताकि ट्रक को जिसको ख़़ा होना जिसको खाने का नास्ता का चाह पीने के आउशकता हो वो पार्किंग स्पेस में ट्रक ख़़ा करे नकी रोड को ख़़ा है जो लाइटिंग की बात है वहाँ पूल पे जो लाइट लगा है, हमें बताया गया, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि वो लाइट CCL का है, कि अस्टेट बवर्मेंट का है, मगर मैंने कहा कि सबका उद्रश्य एक ही, हमारी केंद्र सरकार, राज्य सरकार और CCL. इसलिए मैं आग्रह करूँगा, ये पूरा खिला लिए, और मुझे अभी मैं जब बैठा था, तो मेरे एक पत्रकार मित्र में बताया, कि चूरी कॉलोनी का लाइट एक दम साव चका चक को, मुझे बवभी खुशी लिए, मैं पिछला बार आया था, इंके में, तो मैं सिमिल इंजीनियों को ले गया है, कि भाईया आए घर में चलो, और नल से पानी निकालो, और यदि आपको पानी पी सकते हो ग्लास से, तब तो मैं मानूँगा कि हमारे श्रमिक भाईयों को ठीक पानी मिल रहा है, मुझे इस बात की खुशी है, मन्ज से मैं एनाउंस करना चाहता हूँ, कि हमारे स्टाफ अफसर सिबिल, उस क्वार्टर से टैप से ग्लास का पानी निकाले और मेरे सामने पीए, और वहां तक बिमार नहीं, मैं स्टाफ अफसर सिबिल को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, और साथ ही साथ मैं मन्ज से उनसे अग्रा करना चाहता हूँ, कि आप ये सुनिश्चित कीजिए, कि हर घर में ऐसा पानी मिले, कि बंदा नल खोले और पानी पीए, फिल्टर लगाने और अलग अलग संसादनों क्या हो चकता नहीं है। ये हमारी क्राफ मिक्ता है, कुझे CCL चल रही है और इसको हमें पूरा करना है। हथ सही है कि कोईला नहीं निकलता, तो देश की साथ सो में से 72 बल्ब नहीं जलता है। क्योंकि 72 बल्ब, चाहे हो कन्यक कुमारी हो या कश्मीर हो। यदि कहीं सो भल जलता है, तो उसमें से 72 बल्ब कोईला श्रमीकों की बदलत जलता है, कोईला वागों की बदलता है। हम आपको बदाऊं, कोईला निकालने के लिए हमारा कोईला परिवार कितनी कठिनायों का सामना करता है, दूल, ढग, रोड खराब, लाइट नहीं, गंदा पानी, साधी समस्याओं को छेलते हुए, हमारा ये श्रमिक कोईला परिवार कोईला निकालता है, जिसे देश के कोणे कोणे में यदि सो बल्ब जलता है उसमें से पहत्तर बल्ब कोईला पर आधारी मैं कोईला श्रमिकों को कोईला परिवार को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं आभार करता हूं कि देश के विकाश में आपका जो युगदान है अपने आप में अभूर्व है तो उसके लिए बढ़ा वश्य है कि यहां यह योग के लिए हौल बने जहां हमारे साथी आकर यहां योगा कर सकें बढ़ा आवश्यक है इस श्यक्र के लिए कि हम एक स्कूल के बनने कुछ और ज्यादा स्कूल स्कोलें ताकि हमारे बच्चों को कुछी शिक्षा मिल सकें तो बढ़ा आवश्यक है हम सब लोगों के लिए इस खिलावी का काया कल्पू